आज के इस सेशन में हम क्वेश्चन नंबर 25 को डिस्कस करने वाले हैं और इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में आते हैं और ये काफ़ी यूज़फुल और इम्पॉर्टेंट लॉजिक है, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है, using JavaScript create an HTML page for accepting the value of two numeric variable. यानी कि JavaScript की सहायता से एक HTML page create करना है और वो दो वेरिएबल ए और बी में न्यूमेरिक वैल्यू को एक्सेप्ट करेगा and to display the result of following arithmetic calculator. और जो आपने ए और बी में वैल्यू इनपुट कराई है यूज़र से, उन वैल्यूज़ पे arithmetic ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं और इस प्रकार से आपको रिजल्ट देना है। सबसे पहले ए प्लस बी जो इसका आंसर आएगा इस बॉक्स में, इसी प्रकार से A minus B, A multiply by five, A divide by five. तो आइए समझते हैं कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है। शुरुआत कहाँ से करें सर? तो शुरुआत करिए, चूँकि हमें दो वैल्यूज़ को इनपुट लेना है तो शुरुआत हम लोग यहीं से कर देते हैं। तो मैं यूज़ करने वाला हूँ अपना फेवरेट सबलाइम और यहाँ पे मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ। सबसे पहले HTML का बेसिक सिंटैक्स, और इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ ताकि आप लोगों को कोड लेंथी ना दिखाई दे। तो मैं यहाँ पे आऊँगा, सबसे पहले लिखूँगा एंटर वैल्यू ऑफ ए, ठीक है, और इसके बाद में यहाँ पे लगा दीजिए इनपुट टाइप, है ना, इनपुट टाइप नंबर कर लीजिए, है ना, इनपुट टाइप नंबर। और यहाँ पर मुझे नेम की रिक्वायरमेंट नहीं है और यहाँ से हमने लाइन को ब्रेक कर दिया। एक बार और गैप कर देते हैं ताकि इनफ गैप हो जाए। इसकी फ़ोटो कॉपी कर दीजिए और एंटर वैल्यू ऑफ बी, ठीक है जी। इसको सेव करिए और पेज को ओपन करिए। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आउटपुट आ चुका है, जहाँ पे हमारे पास दो फील्ड्स हैं, एक है ए और एक है बी, जहाँ पे हम लोग न्यूमेरिक वैल्यू को इनपुट कर सकते हैं। बिल्कुल बात सही है, जो यहाँ पे कहा गया था वो हमने कर लिया। बट अभी क्या करना है, जो नीचे दिए गए ऑपरेशंस हैं इनको परफॉर्म करना है यूजिंग JavaScript. तो मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले काम यह है कि दोनों वैल्यूज़ को हमने इनपुट ले लिया। इनपुट करने के बाद यूजर से हम क्या करेंगे, एक बटन पे क्लिक करवाएंगे, भैया बताओ आंसर कैलकुलेट करना है या फिर नहीं। तो इनपुट टाइप सबमिट कर दीजिए। और मैंने यहाँ पे एक JavaScript का इवेंट यूज़ किया ऑन क्लिक, कि भैया क्लिक, जब इस बटन पे क्लिक किया जाए, जब इस बटन पे क्लिक किया जाए तो एक फंक्शन मैं क्रिएट कर लेता हूँ, लाइक रखा हमने नाम सत्यम, सबसे अच्छा अपना नाम है ना, ऑन क्लिक सत्यम, कि भैया जब इस बटन पे क्लिक किया जाए ना तो आप सत्यम नाम के फंक्शन को कॉल करिएगा। अगर मैं पेज को रिफ्रेश करूं तो आप देखेंगे यहाँ पर एक बटन आ चुका है जहाँ मैंने वैल्यूज़ को इनपुट किया, लाइक 25, 94, सबमिट पे क्लिक किया तो यहाँ पर कुछ भी नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमने अभी फंक्शन को कॉल तो कर लिया क्लिक करने पर, बट इसको डिफाइन नहीं किया है। तो डिफाइन कहाँ पर करेंगे, तो आप यहीं पे डिफाइन कर सकते हो या फिर हेड के अंदर भी डिफाइन कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर हेड के अंदर आ गया हूँ और टाइप किया स्क्रिप्ट। जावा स्क्रिप्ट का कोड हमें इसी टैग के अंदर लिखना होता है, ठीक है। अब यहाँ पे बनाएंगे फंक्शन और जावा स्क्रिप्ट में फंक्शन को डिफाइन करने के लिए हम क्या करते हैं सर, तो आंसर आएगा सर फंक्शन कीवर्ड का यूज़ करते हैं। देन फंक्शन का नाम मेरे केस में क्या है, सत्यम, और यहाँ से हम लोग फंक्शन को डिफाइन करेंगे। सबसे पहला काम यह है कि ए और बी इन दोनों इनपुट फील्ड में जो वैल्यूज़ आई हैं वो वैल्यूज़ हम यहाँ पर ट्रांसफ़र करें, और ट्रांसफ़र करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट इस मेथड का यूज़ करना पड़ेगा। ये सारी बातें मैंने आप लोगों को जावा स्क्रिप्ट की क्लास में पढ़ाई हैं, आई होप कि आप लोगों ने वहाँ से देखा होगा। तो document dot get element by I D, ठीक है जी, आई डी, ओके, ठीक है, आई डी, और मुझे क्या करना पड़ेगा, इन दोनों एलिमेंट्स की एक एक यूनिक आई डी डिफाइन करनी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पर लिखा आई डी और नाम कर लिया हमने एग्जाम्पल के लिए ए। इसी प्रकार से इसकी आईडी हमने कर ली बी, कि भैया इसमें ए की वैल्यू है और ये बी की वैल्यू को पॉइंट कर रहा है। तो document dot get element by ID कि भैया हमने कहा इस डॉक्यूमेंट में आप उस एलिमेंट को पकड़िए जिसकी आईडी ए है। तो इसने क्या किया, इस लाइन को पकड़ लिया। क्या करना है मुझे, यहाँ से वैल्यू को एक्सट्रैक्ट करना है। तो हमने यहाँ पर लिखा डॉट वैल्यू, और जो यहाँ से वैल्यू आएगी उसे हमने एक वेरिएबल लाइक एक्स के अंदर स्टोर कर लिया। और आपको पता है कि हम जब भी जावा स्क्रिप्ट में वेरिएबल क्रिएट करते हैं तो वेर कीवर्ड या फिर लेट कीवर्ड का यूज़ करते हैं। तो हमारे पास क्या होगा, जो वैल्यू ए की है वो आ जाएगी एक्स में। ठीक इसी प्रकार से इसकी फ़ोटो कॉपी कर दीजिए और एक अन्य वेरिएबल ले लीजिए वाई। हालांकि आप यहाँ पर और कोई नाम भी दे सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो हमारे पास एक्स और वाई इन दोनों में वो वो वैल्यूज़ आ चुकी हैं जो यूज़र ने इनपुट किया था। लाइए मैं आपको यहाँ पर प्रिंट करके दिखा देता हूँ कि वो वैल्यूज़ यहाँ पर आई भी हैं या फिर नहीं। तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट ब्रैकेट को ओपन करिए और मैंने कहा कि भाई एक्स की वैल्यू बड़े प्यार के साथ प्रिंट कर दीजिए और इसकी फ़ोटो कॉपी करिए और यहाँ पे वाई की वैल्यू भी प्रिंट कर दीजिए। बस पेज को रिफ्रेश करिए। मैंने इनपुट किया लाइक fifty eight seventy four, submit पे क्लिक किया तो आप देखेंगे फिफ्टी और सेवेंटी फोर ये दोनों वैल्यूज़ इस फंक्शन को मिल चुकी हैं, एक्स और वाई को मिल चुकी हैं। अब मुझे क्या करना है, इन पे कैलकुलेशन करनी है और जो रिजल्ट आने वाला है वो वो कुछ इस फॉर्म में आना चाहिए, A plus B, A minus B, A multiply by A divide by B. तो मैं यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे एक लगाता हूँ बी आर टैग, है ना, और यहाँ पे लगाऊंगा इनपुट टाइप टेक्स्ट, और यहाँ पर मुझे आईडी की रिक्वायरमेंट होगी क्योंकि मुझे यहाँ पर क्या करना है, रिजल्ट को प्रिंट करना रहेगा। और यहाँ पे आ जाएगा बी आर टैग, यानी कि लाइन को ब्रेक करने के लिए। इसकी फ़ोटोकॉपी कर लीजिए चार बार। और यहाँ पे जो पहले वाले में आएगा वो आएगा ए प्लस बी, और इसी प्रकार से यहाँ पे आ जाएगा ए माइनस बी, और यहाँ पे आ जाएगा ए मल्टीप्लाई बाई बी, ओहो, और इसके बाद में यहाँ पे आ जाएगा ए डिवाइड बाई बी, ठीक है। तो इसको मैं सेव करता हूँ। ये बिल्कुल इजी है, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। इसको सेव करिए, पेज को रिफ्रेश करिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे हमें क्या करना है, वैल्यू को इनपुट करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद जो रिजल्ट होगा वो यहाँ पर शो होना चाहिए। तो मुझे यहाँ पर ए प्लस बी का रिजल्ट शो करना है, यहाँ पे A minus B and so on. चलिए ठीक है, आगे देखते हैं। तो मैं यहाँ पे आया, अब मुझे क्या करना है, सबसे पहला काम है कि भाई ए और बी की वैल्यू को ऐड करिए। तो हमने ए को लिया है एक्स में और बी को लिया है वाई में। तो हमने यहाँ पर लिखा एक्स प्लस, ओहो स्मॉल लेटर में एक्स प्लस वाई, एक मिनट, एक्स प्लस वाई, ठीक है। जो यहाँ से क्या होगा, इन दोनों वैल्यूज़ को ऐड कर दिया जाएगा। ऐड करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट मैं कहाँ पर प्रिंट करना चाह रहा हूँ, ए प्लस बी यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे आऊँगा और इसकी आईडी हमने डिफाइन कर दी लाइक ऐड। तो यहाँ पे आने के बाद टाइप कर दीजिए document dot get element by ID, ठीक है। यहाँ पे आइए पेस्ट कर दीजिए और जहाँ पर भी आपको रिजल्ट शो करना है वो आप यहाँ पे लिख दीजिए। तो हमने यहाँ पर लिखा ए डबल डी, ठीक है, और यहाँ पे आप लगा दीजिए is equal to X plus Y. तो इस केस में क्या होगा सर, इस केस में होगा ये एक्स और वाई में जो वैल्यूज़ होंगी उनको ऐड करने के बाद जिसकी आईडी ऐड है, तो ऐड की आईडी ये है, तो यहाँ पर ये रिजल्ट प्रिंट हो जाएगा। आइए पहले इसको चेक करते हैं बड़े प्यार के साथ। तो इसको रिफ्रेश करिए, टाइप कर दिया हमने 8400, सबमिट पे क्लिक किया तो यहाँ पे आ चुका है 8400, जो कि बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि आंसर आना, आना चाहिए था 184। तो ऐसा क्यों हुआ सर? क्योंकि जो हमने यहाँ पर इनपुट किया है ना, उसे एज आ स्ट्रिंग इंटर किया गया है और उसे बाद में एडिशन की जगह पे कॉन्कैटिनेशन कर दिया गया। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो वैल्यूज़ रीड की गई हैं इसे मुझे स्ट्रिंग से इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और इसके लिए आपको फंक्शन मिल जाता है पार्स इंट। ये क्या करता है सर, इसका काम होता है कि जो भी वैल्यूज़ हैं स्ट्रिंग की फॉर्म में उसे इंटीजर में कन्वर्ट करना। तो मैं यहाँ पे आऊँगा बड़े प्यार के साथ, यहाँ पे टाइप कर दूंगा पार्स इंट, ठीक है। सेव करिए, पेज को रिफ्रेश करिए। मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को बता रहा हूँ ताकि आपके माइंड में चीज़ें सेट हो जाएं, आपको रटना ना पड़े। तो आप देखेंगे जो आंसर है वो प्रॉपर तरीके से आ रहा है। ठीक इसी प्रकार से मुझे क्या करना है, माइनस करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है और डिवीज़न करना है। तो यहाँ पे आइए, इसकी कर लीजिए फ़ोटो कॉपी। यहाँ पे हमने कर दिया माइनस और जो इसका रिजल्ट है मैं यहाँ पर शो करने वाला हूँ, और यहाँ पे हमने कर दिया इसकी आईडी सब। तो यहाँ पर मुझे करना पड़ेगा सब, क्योंकि मुझे सब्ट्रैक्ट की आईडी में शो करना है। यहाँ पे हो जाएगा मल और यहाँ पे हो जाएगा डिवीज़न। यहाँ मुझे करना पड़ेगा मल्टीप्लिकेशन, यहाँ पे करना पड़ेगा डिवीज़न। कंट्रोल एस करिए और यहाँ पर भी टाइप कर दीजिए मल, इसके बाद में div, div, control S. Page को रिफ्रेश कर दीजिए तो यहाँ पे आ चुका है लाइक सेवेंटी, यहाँ पे थर्टी फाइव। तो आप देखेंगे ए प्लस बी कितना होगा वन ज़ीरो फाइव, माइनस करने पे थर्टी फाइव, मल्टीप्लाई करने पे ये और डिवाइड करने पे ये। तो जो आपके पास प्रॉब्लम थी ना, उसका आंसर मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया है। इसको आप हल्का सा और भी एडवांस कर सकते हो। कैसे, अभी क्या हो रहा है कि हमने यहाँ पर कुछ भी इनपुट नहीं किया है, फिर भी ये जो कंटेंट है ना ये शो कर रहा है। बट रिक्वायरमेंट मेरी ये है कि भाई अभी ये कंटेंट हाइड रहे, जब यहाँ पर सबमिट पे क्लिक किया जाए तो जब रिजल्ट शो होने वाला हो तब ये कंटेंट यहाँ पर लिख के आए। तो ध्यान दीजिएगा, जो मैंने आपको सोल्यूशन प्रोवाइड किया है ये आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कंप्लीट हो चुका है। इसमें आप और भी एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो, ये आपकी स्किल्स के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे इसको एक रैप करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ स्पैन टैग का, और यहाँ से मैं स्पैन को क्लोज़ कर देता हूँ, ठीक है। और मैं स्पैन के अंदर आऊँगा और लगाऊंगा स्टाइल यानी कि inline C S S display block display none, कि भैया मुझे इस कंटेंट को डिस्प्ले नहीं करना है। पेज को रिफ्रेश करिए तो आप पाएंगे वो कंटेंट हाइड हो चुका है। मैंने टाइप किया 85, यहाँ पे 78, सबमिट पे क्लिक किया तो जो आंसर है वो यहाँ पर प्रेजेंट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इसको हमने हाइड कर रखा है। बट मैं चाहता हूँ कि भैया जब यहाँ पे क्लिक किया जाए, जब ये फंक्शन कॉल हो तो फंक्शन के कॉल होते यहाँ पर वो कंटेंट भी प्रिंट हो जाए। तो मैं यहाँ पे आऊँगा, लिखूँगा यहाँ पे डॉक्यूमेंट, ठीक है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, और मुझे स्पैन की एक आईडी डिफाइन करनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आईडी is equal to result, ठीक है। पेज को सेव करिए और यहाँ पे आइएगा ध्यान से, यहाँ पे टाइप कर दीजिए रिजल्ट कि भैया इस डॉक्यूमेंट में उस आइटम को फाइंड आउट करिए जिसकी आईडी रिजल्ट है। तो यहाँ पे मिल चुका है। देन जो कलाकारी करनी है वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो हमने कहा भैया मुझे उसकी स्टाइल चेंज करनी है, तो स्टाइल, स्टाइल डॉट लगाना है हमको डिस्प्ले स्टाइल, ठीक है, और जो इसकी वैल्यू है ना वो कर दीजिए आप ब्लॉक, ठीक है, बस काम पैंतीस हो गया। सेव करिए, पेज को रिफ्रेश करिए, तो यहाँ पे मैंने टाइप किया 78, इसके बाद में 98, सबमिट पे क्लिक करने पे आप देखेंगे जो आंसर है कुछ इस प्रकार से आ चुका है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर 78 छोटा था, 98 बड़ा था। अगर आप लोग छोटे में बड़े से डिवाइड करोगे तो जो आंसर है वो आपका दशमलव में ही आता है। तो मुझे आशा है कि आपको समझ में आया होगा कि हम इस क्वेश्चन को किस प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। आपके पास कोई डाउट है तो आप उसे कमेंट आउट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को हमारा बैच ज्वाइन करना है तो सिंपली आप practical का भी बैच ज्वाइन कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पे आना है, टाइप करना है एग्ज़ाम जिला डॉट कॉम। टाइप करने के बाद मिल आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। देन स्टोर पे क्लिक कर दीजिएगा। स्टोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा पाइथन का practical बैच 83 रुपीज़ का, एम टू का 82 रुपीज़ और आई ओ टी का 27। अगर आपको फुल बैच ज्वाइन करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करके फुल बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। आपके पास कोई डाउट है तो आप उसे कमेंट आउट कर सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू.